यह उसका दोस्तुक बर नए बीडियो जो में आप सबीका स्वागत और आज हम पहुंच चुके करनाल रेल्वे स्टेशन जिसका स्टेशन कोड है डोश्तों के यू एन करनाल आपको बता दे जो कि हर्याना में पढ़ता है वो करनाल रेल्वे स्टेशन का आज हम पूरा जनक कारी आपको देने वाले कैसे पहुंचेंगे क्या के चीजह हैं तो आपको बता दे कि करणाल रेलवी स्टेशन जो की स्टेशन कोड है के यू एन जहां पे चार ट्रेक और तीन प्लेटफॉर्म बनाया गया आप देख सकते हैं यह प्लेटफॉर्म का नजारा है जो कि मैन इं यहां पे आपको पारकिंग के वैवस्ता मिल जाता है रहे हैं से जोड़ा गया तो काफी सारी गाडिया चाइव वन हे उन्दे भारत हो यह पिर राइधानी एक्सप्रेस काफी सारी गाडिया इस लाइन से इस रूट से घुजरती है और यह प्लेटफॉर्म का नजारा तो मिल जाएगा जिससे ओटो से आप यहां के हर्याना की कोई भी हिस्सों में जा सकते है अगर आपको जाना है तो साथ साथ में करनाल यम्ना नगर लाइन जो है वो भी जोड़ा गया तो काफी अच्छा है यहां पर एक ओवर बिरीज भी बनाया गया ट्रेंड से जब आप जाएंगे तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा करनाल से बात करें तो जाजमेर वगेरा दिल्ली वगेरा चंडी गड़ वगेरा इन सभी गाडियां जो है लगातार यहां से गुजरती है चाहे वो अलग-अलग गाडियां हो सुपरफास्ट एक्सप्रेस हो या पूछताज करने के बाद फिर अप अंदर जा सकता है टिकेट भी आपको बाहर ही मिल जाएगा टिकेट आप बाहर ले सकते हैं और यह करनाल रिइल में श्टेजन का पूरा न जा रहा है तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी दोस्तों यहां से पूरी तरीके से आप देख सकते हैं यहां का नजारा और यहां से अनिक जगह पे आप गुम भी सकते हैं करनार रेल्वेज स्टेशन से आपको बता दे कि बसस्टेन की दूरी जश्ट बगल में जो कि वो टूज वेगर आपको मिल जाएगा जो कि वहां से फिर आप बस पकड़के हर्याना के और भी हिस्सों में अगर आपको जाना रेवाडी वेगरा उन सभी जगह पे आप यहां से जा सकते हैं तो यह आपको स्वीधा मिल जाएगा और इसका ओनर की बात करें तो इंडियन रेवेज इनका ओनर है जो कि पूरी तरीके से कंट्रोल कर रहा है और यहां पर आप देख सकते हैं तो यह करनाल रेवेज स्टेशन हर्याना के हिस्सों में यह मौजूद है हर्याना अश्टेट हाइवे 9 में है जो कि करनाल हरयाना में पड़ता है और यहीं पे है रेवेज टेशन तो यह है मैंने इंट्रेंस केट यहां से आने के बाद इस तरीके से प्लेटफोर्म में आपको इस तरीके से नज़र आगा तो आसा वीडियो पसंद आगा प्लीज चैनल को पाँच हजार तक जिस तरीके से आपका बजट है उस तरीके से आप यहां पे भी रुख सकते हैं तो यह पूरा नज़रा था आसा है वीडियो पसंद आगा प्लीज चैनल को और वाचिंग इस वीडियो कोई और जानकारी चाहिए आपको तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर लें और नीचे कमेंट में जरूर बताईएगा थांक यू सो मच देखिए कितना अधबुत न जा रहा बहुत ही सुन्दर जगा पे रिल्वी स्टेशन काफी अच्छा है और यहां पे काफी सारी गाड़ियां जो है वो इधर से गुजरती तो काफी अच्छा लोकेशन है दोस्तों थांक यू